हेलो दोस्तों, हेलो गाइज, राम राम, सलाम। और का हाल बा? सबकुछ ठीक बानू? देखा तो निकम कहाँ ले आल बनी, वादियों में घुमावे। दिन दूर नहीं के अब वादियों में घूमे के। बारह फरवरी पास में बा पीसीएस एग्जाम बीपीएससी के बा, और बाद मेंस हो जाई मई में, और सीधे रिजल्ट आने के बाद सीधे चले के बाद वादियों में घूमे। तो तैयारी ऐसा कर कि कंप्लीट हो जाए, ठीक है। चलिए, भाषा तो है भाई बिहार की एक लोकल लैंग्वेज है भोजपुरी, उस पर बातें हैं करेंगे। आप लोग का स्वागत है UniExamsPCS के प्लेटफॉर्म पे। मैं Prabhat Ranjan. हमने जो क्लास स्टार्ट किया है पीसीएस के, उसमें भूगोल श्रृंखला, प्रश्नों की बौछार सौ पार, जो प्लेलिस्ट में डला हुआ है, आप लोग आराम से दे सकते हैं। पीछे जो क्लास हुआ है, कल जो क्लास हुआ था वो हुआ था बौद्ध धर्म के बारे में। पता है कि प्राचीन भारत में धार्मिक आंदोलन में दो जो धर्म उत्पन्न हुए, जैन और बौद्ध, वो दोनों की कर्मभूमि और जन्मभूमि दोनों की रही, कौन सी रही है? बिहार रही है। तो उसे प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। वो भारतीय इतिहास में पढ़ना है प्लस बिहार के इतिहास में भी पढ़ना है। भूगोल तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ आप लोगों को, पूरा भौगोलिक प्रदेश। अभी तक जो क्लास चला है, भौगोलिक संरचनाएं चली है, नदी, झील, प्रपात, वन्य अभ्यारण्य, ये सब क्लास हो चुकी है। आगे क्लास चलेगा, अभी मिट्टी ये बाकी है, भू आकृतिक संरचना बाकी है, जिसे प्रश्न बनते हैं, <clears throat> उद्योग धंधे हैं, नदी परियोजनाएं हैं, सबसे क्लास चलेगा। और अलग से क्लास चलेगा एक इकोनॉमिक सर्वे का, जो एकदम प्रश्नों के बौछार के रूप में उसको बताया जाएगा और तीन प्रश्न फिक्स हो जाएंगे वहाँ से। पोल्ट्री भी क्लास चलेगा। इसी दौरान एक प्रश्न, एक प्रश्न और आते हैं, बिहार में प्रथम, मैं बिहार में पहला पहला कौन, मुख्यमंत्री कौन, प्रधानमंत्री कौन बिहार से, इससे भी एक प्रश्न आते ही आते हैं। आप देखिएगा, खुद मैं अब प्रश्न पत्र उठा के देखिएगा, ट्रेन लाइसेंस करके देखिएगा, तो देखिएगा कि बिहार में प्रथम पूछा ही जाता है। जैसे पहले पूछ देगा कि बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है, बिहार के प्रथम ऐसा व्यक्ति जो प्रधानमंत्री बना हो, तो उसी पे आज हम लोग चर्चाएं करेंगे, उसी पर एक क्लास है हम लोग की। समझिए एक प्रकार से स्टैटिक जीके है बिहार की। ये इसको ना भूगोल में रख सकते हैं ना पोल्ट्री में रख सकते हैं, स्टैटिक जीके है ये बिहार स्पेशल की स्टैटिक जीके। इससे एक प्रश्न आना ही आना है। चलिए, बातें तो होती रहेंगी आपसे, बीच बीच में कथा कहानी बातें चलेंगी। पहले क्लास स्टार्ट करें हम लोग। मैं बोला ना, बिहार में प्रथम, बिहार में प्रथम बिहार में प्रथम इतिहास से शुरू करेंगे और आधुनिक काल तक जो भी बिहार में प्रथम हुआ है सबके बारे में बताया जाएगा आपको। आइए चलिए, सबसे पहले कि आप जानते हैं कि इतिहास के स्टार्ट जो होता है वो पाषाण काल से होता है, क्योंकि पता है कि मानव की उत्पत्ति के बाद पत्थर, मानव की उत्पत्ति होने के बाद पत्थर के औजार बने और पाषाण काल की उत्पत्ति हुई। तो बिहार में उसके साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। तो बिहार में सब सबसे पहले नौ पाषाण कालीन संस्कृति जब पढ़ेंगे पाषाण काल तो उसमें पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नौ पाषाण काल, ये तीन इतिहास में पढ़ाया जाएगा आपको। उसमें नौ पाषाण काल की युगनी जो अवशेष प्राप्त हुए हैं बिहार में, कहां से प्राप्त हुए हैं? ये बिहार पीसीएस का पेटेंट प्रश्न था, है भी, पूछा भी जाता है, ऐसा नहीं है कि नहीं पूछा जाता है। किसी न किसी या तो अल्टरनेट करके पूछ दे, पूछेगा जरूर। तो कहां पे है वो? तो चिरांद में है, चिरांद में है। एक बार प्रश्न पूछ दिया कि चिरांद जो है नौपाषाणकालिक स्थल है वो बिहार के किस जिले में स्थित है? तो चिरांद जो है नौपाषाणकालिक स्थल है वो सारण डिस्ट्रिक्ट, जिसका हेडक्वार्टर छपरा है, और ये सारण में भी सोनपुर में पड़ता है। ये सोनपुर, सोनपुर जानते ही हैं क्यों फेमस है। भारत का पहले एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला लगता था, एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कार्तिक पूर्णिमा के बाद अब भारत का सबसे बड़ा पशु मेला हो गया है, ठीक है। डाटा थोड़ी चेंज होती रहती है, उस पर ध्यान नहीं देना है। और एक मंथ तक चलता है पशु मेला और गंगा नदी किनारे पे है ये पशु मेला लगता है। मगर ये चिरांद जगह कहाँ पे है? सोनपुर में, सारण डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। यहाँ से हड्डी के उपकरण मिले हैं, हड्डी के उपकरण मिले हैं नौपाषाणकालिक के रूप में। ये प्रश्न तैयार हो गया, ये छपा हुआ प्रश्न है, कोई बात नहीं। पाषाण काल के बाद आता है हड़प्पा। हड़प्पा का कोई साइट नहीं मिलता है बिहार में, कोई साइट नहीं मिला है अभी तक। वर्तमान में कोई खुदाई चल रही है जो एएसआई जो संस्था है, और यदि मिल जाए तो बताया जाएगा करंट व्यू से, अभी फिलहाल कोई नहीं है। उसके बाद जो हुआ ऋग्वैदिक काल आता है, उससे भी कोई साइट नहीं। क्या आर्यों का आगमन जो हुआ था गंडक नदी के उस पार की हो गई, बताया गया पंच नदी थी वह गंडक नदी जो है सादा नीरा कहते हैं, उसके पार ही आर्यों का विस्तार हुआ था। चलिए कोई बात नहीं, सब सभी चीज़ें यहाँ पढ़ाई जाएगी।
उसके बाद आते हैं कि 600 बीसी के आसपास का बेल्ट, जब उपनिषद हुए उत्तर वैदिक काल में, तो उसके विरोध में, क्योंकि उसमें कुसंगतियां बहुत थी, कुसंगति नहीं कहेंगे उसको, उसमें रूढ़िवादिता कर्मकांड बहुत अधिक था, उसी खिलाफ धार्मिक आंदोलन हुआ और दो धर्म, जैन धर्म बौद्ध धर्म की उत्पत्ति हुई, जिसकी धरती रही है बिहार। सोचिए, शांति की धरती पे आज क्रांति सबसे अधिक दिखाई देता है। क्या कोई बात नहीं, होता है ऐसा। तो उसमें जैन धर्म जो थे महावीर स्वामी, उनका जन्म हुआ था वैशाली डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ? वैशाली डिस्ट्रिक्ट में। मैंने क्लास लिया भी है, प्रश्नों की बौछार सीरीज का पहला टॉपिक ही था जैन धर्म, जो प्लेलिस्ट में है, जाके देख लीजिएगा आप लोग। इनका जन्म वैशाली के कुंडग्राम में हुआ था। तो बौद्ध सॉरी जैन के बाद जैन संगतियां भी हुई है। तो पूछा है कि प्रथम जैन संगति का आयोजन स्थल कहाँ है? वह बिहार में, और बिहार में कहाँ पे? पाटलिपुत्रा में। कहाँ पे? पाटलिपुत्रा में। ये देख लो, ये लो तुन्नी, ये कौन रबर बा? गांव वाला रबर नहीं खे, ये टेक्निकल रबर बा। देखता है कैसे मिटावल जाता है के। कहाँ हुआ है? पाटलिपुत्रा में इसकी संगति प्रथम संगति हुई थी और स्थूलभद्र इसके अध्यक्ष थे। जो जैन जब क्लास हुआ था उसमें बताया गया था, और चंद्रगुप्त मौर्य के समय हुआ था। ठीक है, जैन के बाद बौद्ध, बौद्ध भी जो धर्म उत्पन्न हुए तो उनकी भी कुछ संगतियां हुई बिहार में। प्रथम तीन संगति तो बिहार में ही हुई। ठीक है, उनकी, उनका जन्म जो हुआ था नेपाल के कपिल वस्तु में हुआ था, लुम्बिनी नामक ग्राम में हुआ था, जो कल क्लास में हुआ था पूरा प्रश्नों के बौछार सीरीज का, वो भी प्लेलिस्ट में है, डला हुआ है, वहां से देख सकते हैं आप लोग। मगर संगति जो उनके मरने के बाद संगतियां जो हुई वो तीन संगतियां बिहार में हुई थी। प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन स्थल राजगृह, उस समय शासन किसका था? अजातशत्रु। मैं बताया भी था कि अजातशत्रु का शासनकाल था और उसमें बौद्ध संगति हुई थी। द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन स्थल कौन था? वैशाली। शासक था कलाशोक, शिशुनाग वंश का, ये हर्यक वंश के थे अजातशत्रु। अभी क्लास, अगला जो क्लास होगा उसमें महाजनपद काल और मगध साम्राज्य पूरा पढ़ाया जाएगा आप लोगों को, प्रश्नों की बौछार सीरीज से उसमें बताएंगे हम पूरा, कौन वंश कब, कौन वंश कब। कलाशोक। तृतीय बौद्ध संगति जो हुई पाटलिपुत्रा में, और इसमें अशोका the great, जो हमारे राजा अशोका the great, प्राचीन भारत के सबसे महान राजा अशोक, अशोक के काल में हुआ था।
ठीक है, पाटलिपुत्रा में हुआ था, अशोक के काल में हुआ था। यह हुआ इतिहास के प्राचीन संदर्भ में। मध्य का उसके बाद अब आगे देखेंगे मौर्य काल आएगा, और मौर्य काल में स्थिति ये रहेगी कि राजगिरी और गिरिव्रज दोनों राजधानी रहेगी मौर्य साम्राज्य की। उसके बाद ये, ये शिफ्ट होता जाएगा, फिर जैन आएगा, सॉरी जैन गुप्त आएगा, गुप्तोत्तर आएगा, सब आएंगे। मगर उसके बाद प्रथम, मैं प्रथम की चर्चा कर रहा हूँ, इतिहास की नहीं, प्रथम प्रथम बार की मैं चर्चा कर रहा हूँ यहाँ पे। तो बिहार पर प्रथम आक्रमण करने वाला मुस्लिम शासक कौन हुआ था? प्रथम बार मुस्लिम शासक कौन था जो आक्रमण किया था? ऐसे जब देखेंगे, ओवरऑल देखेंगे तो भारत में अरबों ने आक्रमण किया था प्रथम बार, तो बिहार में कौन कर लिया भाई वो आदमी? तो बख्तियार खिलजी। कौन था? बख्तियार खिलजी। इसे एक प्रश्न और बन जाता है नीचे देखिए, बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? वो बख्तियार खिलजी था। ये आया जब यहाँ पे तो उसमें प्राचीन काल की नालंदा यूनिवर्सिटी को नष्ट कर दिया इसने। विश्वविद्यालय जो था, जो कुमार गुप्त द्वारा बनवाया गया था, उसको ये नष्ट किया। और एक औदंत उदंतपुरी उदंतपुरी विश्वविद्यालय था, उसको भी इसने नष्ट किया। ठीक है, ये मुस्लिम समाज से था, ये बौद्ध धर्म के लोग थे, और खुन्नस कहिए या जब कोई नया संप्रदाय उत्पन्न होता है, नए धर्म उत्पन्न होते हैं, तो उसमें रूढ़िवादिता बहुत अधिक होती है, क्योंकि उनके प्रचार प्रसार करने का माध्यम जरूरी है। इसलिए बख्तियार खिलजी आए तो यहाँ पे ये काम कर गया। अब आइए बिहार में प्रथम और देखिए, दिल्ली में गद्दी पर बैठने वाला प्रथम बिहारी, प्रथम बिहारी कौन? शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी जो, जो बचपन में फरीद नाम से फेमस था, पूछा गया प्रश्न है, बाद में शेर खां हुआ, ये अफगानी था, सासाराम जगह है, यहीं पे इनकी मकबरा है शेरशाह का। और यही शेरशाह सूरी जो है पंद्रह सौ इकतालीस चाल, हाँ, चालीस में बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं को हराएंगे और मुगल साम्राज्य की गद्दी पर बैठेंगे। और 1541 ईस्वी में ये पटना में पाटलिपुत्रा जो है वहां राजधानी बनाएंगे। क्या? पाटलिपुत्रा में राजधानी बनाएंगे। और 1541 से 45 तक ही शासन कर पाए और 45 में इनकी मृत्यु हो गई। इतनी बड़ी, इतनी बात इनमें है। ये दिल्ली कोना की मस्जिद का निर्माण करेंगे, पटना में किला बनाएंगे, किला नहीं छोटा सा वो था।
अब आइए, बिहार की यात्रा करने वाले, अब मध्यकाल के बाद आधुनिक भारत की तरफ बढ़े हम लोग, अभी, अभी मध्यकाल ही चल रहा है। बिहार की यात्रा करने वाला पहला अंग्रेज यात्री कौन था? Royal Fitch. रॉयल फिच जो था बिहार की यात्रा करने वाला पहला अंग्रेज यात्री था। बिहार का दौरा करने वाला प्रथम सिख गुरु कौन था? गुरु नानक देव। ठीक है, गुरु नानक देव। और गुरु नानक की जयंती मनी है साथ कुछ दिन पहले। और गुरु पटना साहिब जो पटना में पड़ता है, बहुत बड़ा क्या बोलते हैं सिख लोग का जो होता है गुरुद्वारा बना हुआ है। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में बिहार का नेतृत्व करने वाला, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में बिहार का नेतृत्व करने वाला, इस अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार के नेतृत्व कौन प्रदान किया था? बाबू कुंवर सिंह। और ये बिहार पीसीएस का स्पेशल क्वेश्चन हर साल आएगा। और कुंवर सिंह जो थे ये शाहबाद जिले के जमींदार थे, ये राजा के इनको सॉरी शाहबाद जिले के जमींदार थे। और इन्होंने, इन्होंने जब संतावन का विद्रोह हुआ और दानापुर छावनी पड़ता है पटना के बगल में दानापुर, वहाँ सैनिक छावनी थी। जब यहाँ के सैनिक विद्रोह करके शाहबाद पहुंचे कुंवर जी से मिलने, तो उन्हें साहस, साहस दिखाते हुए अंग्रेजों के विरुद्ध क्या किए, स्वतंत्र संग्राम में कूद पड़े। ये घटना 25 जुलाई, 25 या कहीं 24 मिलता है, जुलाई संतावन की है, ये अठारह सौ सत्तावन की है। और ये यहाँ आ रहे, फिर आजमगढ़ गए, फिर कानपुर गए, फिर वापस आए। और इनकी मृत्यु पूछता है कब मृत्यु हुई थी इनकी, तो 26 अप्रैल, 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को इनकी मृत्यु हो गई थी। देखिए कुछ गड़बड़ी हो गया, कोई बात नहीं, हम आगे देखते हैं क्या हो गया है स्लाइड में। अच्छा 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 अच्छा, ये फिर से कर लेते हैं, कोई बात नहीं, आप लोग घबराइए मत, कुछ टेक्निकल है। हाँ, तो इनकी मृत्यु कब हुई थी कुंवर सिंह की? 26 अप्रैल तो पेनवा ले ले, इसलिए कह रहा भागी भाग जा रहा है, तो भागने नहीं देना इसको, पकड़ के रखना है। क्या कि एक एक प्रश्न, एक एक फैक्ट बिहार पीसीएस के लिए फेमस है। तो ये चाहता है कि भाग जाए, इसे छोड़ेंगे नहीं, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। याद है ना दशरथ मांझी, उसी तरह करना है भैया हम लोग को भी। तो 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को इनकी मृत्यु हो गई, क्योंकि 23 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को ये ली ग्रांट थे, कैप्टन ली ग्रांट से हार गए। उनके बाद उनको कुछ घाव हो गया, उनके बाद ये धीरे धीरे मृत्यु के करीब पहुंच गए। छब्बीस अप्रैल को अठारह सौ अंठावन को इनकी मृत्यु हो गई। बिहार पीसीएस का पैटर्न क्वेश्चन पढ़ाएंगे, बिहार का आदमी पढ़ाएंगे तो पढ़ाएंगे हम। फिर महात्मा गांधी का जब आगमन होता है पंद्रह में, तो उसी पे एक प्रश्न आया कि महात्मा गांधी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन, यानी महात्मा गांधी ने सत्याग्रह जो सीखा था दक्षिण अफ्रीका में, तो आंदोलन का प्रयोग यहाँ पे इंडिया में कहाँ किया, तो वह है प्रथम सत्याग्रह आंदोलन कहाँ हुआ, चंपारण में, जो हुआ था कब, उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। और क्यों हुआ था, तीन कठिया पत्ती, यानी बीस कट्ठा जमीन में, बिहार में कट्ठा चलता है याद रखिएगा, बीस कट्ठा जमीन में तीन कट्ठा नील की खेती करनी थी। इसी के विरोध में, ये तीन कट्ठिया पत्ती के विरोध में, नील खेती के विरोध में सत्याग्रह आंदोलन हुआ था। और जो सोलह का अधिवेशन चल रहा था, तो उसी समय <clears throat> Champaran के किसान थे राजकुमार शुक्ल, और लखनऊ लखनऊ अधिवेशन था, और राजकुमार शुक्ल वहां पहुंचे और गांधी से मिले और आग्रह किए कि चलिए चंपारण में देखिए स्थिति क्या है, कितनी दयनीय स्थिति है, क्योंकि नील खेती करने से जमीन जो थी उनकी उर्वरा शक्ति वाली कम हो जाती थी, बंजर की तरफ जमीन चला जाता था वो। तो राजकुमार शुक्ल ने आग्रह किया कि चलिए बाबा देखिए, <coughs> क्योंकि सोलह के अधिवेशन में लो, लोगों ने बड़ाई किया था कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में ये करके आए हैं, वो करके आए हैं, तो इन्होंने भी मिला और आग्रह किया चलिए देखिए, सत्याग्रह को यूज कीजिए। ठीक है, ये प्रश्न छपा हुआ प्रश्न है, चंपारण में प्रथम सत्याग्रह कब हुआ था, कौन सी पद्धति थी, तीन <clears throat> तीन कटिया पद्धति थी, किसने बुला के लाया था इनका, और राजकुमार शुक्ल का गांव का नाम था मुरली भरवा गांव। मुरली पूछा गया प्रश्न एक बार, मुरली भरवा गांव, मुरली भरवा गांव पूछा गया, जन्मस्थली कहाँ है, किस गांव के थे ये।
अब आइए, ये तो इतिहास की बातें हुई। आज़ादी मिलता है हम लोग को। आज़ादी के बाद में पूछा बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तब जयराम दास दौलतराम ये प्रथम राज्यपाल हुए। आज़ादी के बाद की, ये आज़ादी के बाद ही हुए थे। उसके पहले भी अलग जो राज्यपाल थे अलग थे, स्टुअर्ट चैंपियन था वो, बताते हैं। ये आज़ादी के बाद के राज्यपाल थे। छियालीस के बाद, छियालीस सैंतालीस से आज़ाद हुआ तो छियालीस से लगभग पचास तक रहे थे, ये उस समय के थे। इसमें होगा नीचे बता देंगे। देश का उप प्रधानमंत्री बनने वाला बिहार का प्रथम व्यक्ति कौन था? उप प्रधानमंत्री बनने वाला कोई पद नहीं है संविधान में, बस सृजन किया गया था, ठीक है। तो वो उप प्रधानमंत्री बनने वाला बिहार का प्रथम व्यक्ति था बाबू जगजीवन राम। बाबू जगजीवन राम, ठीक है। ये लगातार श्रम मंत्री भी रहे थे, सबसे अधिक समय तक मंत्री रहने वाले भी थे। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन? डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह। डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह थे बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे। और मैं बता दूं इनके बारे में, डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह जब सैंतीस का चुनाव हुआ इतिहास में, प्रांतीय चुनाव हुआ, तो उसमें पांच, पांच प्रांतों में कांग्रेस गवर्नमेंट बनाई थी, उसमें बिहार में कांग्रेस गवर्नमेंट बनाए थे डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह। ये उस समय प्रीमियम मुख्यमंत्री के रूप में थे ये। फिर अंतरिम गवर्नमेंट बना छियालीस में, उस समय भी ये बिहार के मुख्यमंत्री बने थे प्रीमियम गवर्नमेंट के रूप में। और आज़ादी के बाद तो लगातार बने और इकसठ तक लगता, इकसठ या बासठ तक ये मुख्यमंत्री के रूप में कारभार संभाले थे। तो सबसे, तब एक प्रश्न इसमें बन जाता है कि सबसे अधिक कालावधि वाला मुख्यमंत्री कौन हो गया? तो डॉक्टर श्री कृष्ण बाबू हो गया। तो प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री कौन है? तो अब्दुल गफूर। अब्दुल गफूर जो है प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री है बिहार के। और सबसे कम समय तक, कालावधि तक सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री बनने वाला कौन था, कौन रहा? वह सतीश प्रसाद सिंह। याद रखिएगा, छपा प्रश्न है। कौन? सतीश प्रसाद सिंह। सतीश प्रसाद सिंह।
एक प्रश्न और बनता है यहीं पे, कौन ऐसा मुख्यमंत्री है बिहार का जो आठ बार शपथ लिया है? आप ही के स्टेट का पलटू राम। कौन पलटू राम? पलटू राम से फेमस है भाई श्री नीतीश कुमार। नीतीश बाबू जो हैं, वो नीतीश कुमार जो मुख्यमंत्री हैं भाई, किसी के मुख्यमंत्री को एक टीचर के मर्यादा से गलत शब्दों का उपयोग नहीं करना चाहिए, मगर जो शब्द यूज करते हैं पेपर वाले, मैंने उसी शब्द का यूज किया और इससे कोई व्यक्ति हो आहत ना हो, ये मैं पेपर शब्द का यूज किया हूं। और याद रखिएगा, नाम याद करने के लिए, पलटू राम करने के लिए, ताकि दिमाग में रहे आप लोगों को। आठ बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिया है, आठ बार, आठवीं बार। अभी अगस्त महीने में, अगस्त बाईस में इन्होंने पार्टी चेंज करके जद आरजेडी के साथ गठबंधन करके मुख्यमंत्री के रूप में शपथ दस अगस्त को लिया है, दस अगस्त दो हज़ार बाईस को लिया है, आठवीं बार। स्टार्टिंग किए थे दो हज़ार में, दो हज़ार में, ठीक है। बिहार की प्रथम महिला मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, सबको याद होगा रबड़ी देवी। पहले सुधा में रबड़ी नाम से आता था, एक मिष्ठान आता था, ये बंद करना पड़ा उसको रबड़ी को। और ये लालू प्रसाद यादव, लालू प्रसाद यादव आरजेडी के प्रमुख थे और मुख्यमंत्री रहे थे, उन्हीं की वाइफ थी ये। जब इनको जेल हो गया तो इन्हें रातों रात अपनी पत्नी और पहली अनपढ़ मुख्यमंत्री भी कहिए बिहार की, अंगूठा छाप मुख्यमंत्री, अनपढ़ मुख्यमंत्री भी थे ये। विडंबना है हमें बिहार की, कर्मभूमि रहा बौद्ध जैन का, आर्यभट्ट की भूमि रही है ये, विद्वानों की भूमि रही है, मुख्यमंत्री अनपढ़ भी मिलती है हमारे यहाँ, कोई बात नहीं, अनपढ़ मुख्यमंत्री के रूप में राबड़ी देवी है। पार्टी है, लोकतंत्र है, सबको स्वतंत्रता है। प्रथम हरिजन मुख्यमंत्री कौन बना? तो भोला पासवान शास्त्री। कौन? भोला पासवान शास्त्री। प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री पूछा गया प्रश्न, अभी हाल फिलहाल किसी का पूछा है, या तो डबल ए होगा या बीपीएससी कैंसिल हुआ होगा उसमें होगा, किसी में पूछा है। बिहार के प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री कौन थे? महामाया प्रसाद सिन्हा। कौन? महामाया प्रसाद सिन्हा, किसी पार्टी से नहीं। इसके पहले कांग्रेस, आरजेडी, जदयू पार्टी से मुख्यमंत्री रहे हैं, मगर किसी पार्टी से नहीं, निर्दलीय थे ये। राष्ट्रपति बनने वाले बिहार के प्रथम व्यक्ति कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे। और राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष भी थे, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष भी थे।
अंतरिम गवर्नमेंट में ये कृषि मंत्री भी थे, नहीं कृषि खाद्य मंत्री, शॉर्ट कृषि नहीं खाद्य मंत्री, और वो मिटा दिए से, और जो बा इलेक्ट्रॉनिक सामान वो इसे मिटा देता नहीं हम। ये खाद्य मंत्री भी थे और जानते हैं कि प्रथम मुख्यमंत्री थे। अभी इनकी जयंती थी तो सब पहुंचे थे भुनाने के लिए <clears throat> उनके घर पे, सिवान डिस्ट्रिक्ट पड़ता है उनका घर। तो मुख्यमंत्री वो देश के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री सब पहुंचे थे कि जयंती उनकी मना बना के भाई इनका, और लोग रिहाए। ये लोकतंत्र है, सबको स्वतंत्रता है, सब स्वतंत्र है, पब्लिक बेवकूफ़ है, रिझती है, रिझने दीजिए, कोई बात नहीं। हम लोग को तैयारी करना है, सिस्टम में जाना है, सिस्टम को सुधार करना है और घूमने जाना है जन्नत के शहर में, जो भी दिखाया था फोटो में। मगर सुधार जरूर करना है। टाइम कम है, बारह फरवरी पेपर है, आज हो गया सात, छः तारीख हो गया है आज, तो टाइम तीस दिन से, तीस दिन से थोड़ा सा अधिक है। तो भाई तैयारी की धार को लाना है, इसलिए काम करके मेरे साथ जाना है, तभी होगी तैयारी कंप्लीट। उसके बाद जितना गाना सुनना है निरहुआ का, आम्रपाली दुबे का, अक्षरा सिंह का, यामिनी सिंह का, सब सुनिए गाना, तेल लगाइले, बगल वाले जान मारेली, सब सुनिएगा। फिलहाल सबको बैन कीजिए, यूट्यूब पे वीडियो सुनिए वो जो आपके लायक हो, आपकी तैयारी को धार दे दे, और मेरे साथ जुड़िए। देखिए आप लोग की, आप लोग के याद में, मैं बता कि आप लोग, आप लोग के याद में देखिए दाढ़ी बढ़ा लिए, बाबा बन गए हैं हम, लगता है हम भी बैरागी बन जाएंगे, क्योंकि आपके लिए मैं काम करता हूँ, आप मेरे साथ काम कीजिए। <coughs> बिहार विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष रामदयालु सिंह। बिहार विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? रामदयालु सिंह थे। और बिहार विधान परिषद की प्रथम महिला सभापति राजेश्वरी देवी। बिहार विधान परिषद की प्रथम महिला सभापति राजेश्वरी देवी। तो प्रथम सभापति कौन था भाई? तो प्रथम विधान परिषद की प्रथम सभापति जो थे राजीव रंजन प्रसाद सिंह। और विधानसभा में, विधान परिषद में सीट जो है वो पचहत्तर सीट है हमारे यहाँ, हमारे यहाँ नहीं बिहार में। जो पढ़ाते हैं हम किसी टॉपिक को और जिस किसी भी स्टेट का, तो अपने अपना मान लेते हैं। जब अपना मानेंगे तभी हम अपनत्व की भावना से उसको ग्रेसअप कर लेंगे अपने, और तभी हम पढ़ा पाएंगे अच्छे से आप लोगों को। तो बिहार विधान परिषद जो है, परिषद में सत्तर सीट है, ऐसे दो सौ तैंतालीस सीट है विधानसभा में। लोकसभा में चालीस सीट है, डिस्ट्रिक्ट अड़तीस है, चालीस सीट है, राज्यसभा में सोलह सीट है। ये सब पढ़ाया जाएगा पॉलिटी क्लास में।
बिहार पट, पहले पढ़ लीजिए, बिहार राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष मंजू प्रकाश। अभी अच्छा, मैंने अभी पिछली स्लाइड देखिए, अभी बताया कि प्रथम अध्यक्ष तो रामदयालु सिंह, तो वर्तमान में अध्यक्ष कौन है इसके? विधानसभा के, विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष जो है अवध नारायण चौधरी। और विधान परिषद के वर्तमान अध्यक्ष देवेश चंद्र ठाकुर, देवेश चंद्र ठाकुर। थोड़ा जल ग्रहण कर लें, ग्लास सूख गया है, बातें तो होती रहेगी। बिहार राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष मंजू प्रकाश जी हैं, हो सके पूछ दे, फिर भी रखे हैं, प्रथम थी। पटना उच्च न्यायालय, पहले जान लीजिए पटना उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी 1917 ईस्वी में, 1916 ईस्वी में हुई थी। 17 में पटना विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी और 16 में पटना उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। और जब उच्च न्यायालय की स्थापना हुई तो प्रथम भारतीय मुख्य न्यायाधीश, प्रथम भारतीय यानी आजादी की बात की, आजादी के आसपास की बात की जा रही है, तो सर सैयद फजल अली थे, सर सैयद फजल अली थे। सर सैयद फजल अली जो है, आ, उसके बाद प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन था? जब उच्च न्यायालय की स्थापना हुई सोलह, सोलह में, तो उसमें मुख्य न्यायाधीश कौन था प्रथम? तो वो थे एडवर्ड चामियर चैंपियन, बोले ना था, एडवर्ड चामियर चैंपन उनका नाम था। और उसके बाद ये बने थे फजल अली जी, क्या कि भारतीय थे प्रथम। और आज़ादी के बाद जब आज़ाद हम लोग सैंतालीस हो गए, तब उसके अध्यक्ष कौन बन गए? अध्यक्ष नहीं, मुख्य न्यायाधीश, अध्यक्ष नहीं, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन बने? मनमोहन अग्रवाल। कौन? मनमोहन अग्रवाल जी बने थे। ये तीनों याद रखिएगा। स्थापना 16 में, प्रथम कौन, प्रथम भारतीय कौन, प्रथम कौन, और आजादी के बाद कौन, अब वर्तमान में कौन भाई? वर्तमान में थे संजय करोल जी, संजय करोल, मगर उनकी, उनको सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश के रूप में उनकी नियुक्ति हो गई है। तो ये देखिए टेक्निकल नहीं रहेगा तो ये सब दिक्कत आएगा। तो एडवर्ड चमिया थे, हाँ। अगला देख लीजिए क्या है भाई, संजय करोल जी, और इनको सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश के रूप में इनकी नियुक्ति हो गई है। बिहार के प्रथम राजनीतिज्ञ, बिहार के प्रथम राजनीतिज्ञ, बिहार के प्रथम राजनीतिज्ञ जो लोकसभा अध्यक्ष हुए वह बलराम भगत, बलराम भगत हुए बिहार के थे और पांचवी लोकसभा में ये अध्यक्ष बने थे, लोकसभा के अध्यक्ष। ठीक है, वर्तमान में शायद ओम बिरला जी है ना। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनाने वाले, बनने वाले बिहार के प्रथम मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय में, सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश कौन बने थे? जो बिहार के प्रथम व्यक्ति थे वो भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा। चल रहा है बिहार में प्रथम, तो प्रथम ही बात होगी, तो सु-, सुप्रीम कोर्ट में प्रथम मुख्य न्यायाधीश भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा जी बने। बिहार के प्रथम खगोलीय वेधशाला कहाँ पे है? बिहार की प्रथम खगोलीय वेधशाला वह है इंदिरा गांधी तारामंडल पटना। जब पटना डिस्ट्रिक्ट जाएंगे तो हाई कोर्ट के बगल में पहले ही तारामंडल पड़ता है, आईटीओ चौराहा के आसपास ही है ये। ठीक है, तो दूसरा जो बना है तारामंडल बन रहा है वो दरभंगा में बन रहा है। कहाँ? दरभंगा में बन रहा है। और मुजफ्फरपुर जो कॉलेज है बाबा भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी, उसी के अंदर लंगट सिंह कॉलेज है, उसमें एक खगोलीय वेधशाला था जो यूनेस्को ने उसको विश्व धरोहर में घोषित कर दिया है। इसको करंट का टॉपिक याद रख लीजिएगा। Langat Singh college Muzaffarpur, B R Ambedkar university में है वो, वहाँ खगोलीय वेधशाला है जिसको यूनेस्को ने विश्व विरासत स्थल में घोषित किया है, संरक्षण देने की बात की है उनकी। बिहार पर सर्वप्रथम आकलन करने वाला वही, ये दोबारा रिपीट हो गया है, कोई बात नहीं, दोनों को काट दीजिए। स-, ये भी मैं बता दिया सदा हमने। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था बिहार का? रामधारी सिंह दिनकर। जानते हैं ना, राष्ट्रकवि बोला जाता है इनको, राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जो थे बिहार के थे और ये ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त किए थे। किसके लिए? उर्वशी, उनकी एक महाकाव्य थी उसके लिए, और 72 में इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। 1972 में इनको ज्ञानपीठ दिया गया था।
बिहार की प्रथम खुला विश्वविद्यालय जो है, खुला ओपन, खुला में खुल गया, खुला में क्या होता है जानते ही है, ओपन एग्जाम, जाओ ना ले पेपर लो ना, लिखो ना, बोला नहीं है। इसका है कि जिनका एडमिशन रेगुलर क्लास में नहीं हुआ वो ओपन एडमिशन में एडमिशन लेके पढ़ाई कर सकते हैं। तो बिहार की प्रथम खुला विश्वविद्यालय जो है नालंदा विश्वविद्यालय है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुई थी, नाइनटीन एटी सेवन में हुई थी। और ये पटना में बख, अ, क्या नाम उसका, पटना में गांधी मैदान के पास एसबीआई है, एसबीआई के बगल में बिस्कुमान भवन है, उसी बिस्कुमान भवन बिल्डिंग में चलता है। आधुनिक बिहार का प्रथम विश्वविद्यालय, आधुनिक बिहार का प्रथम विश्वविद्यालय पटना विश्वविद्यालय है। कौन सा विश्वविद्यालय है? पटना विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में हुई थी। पटना विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना सत्रह में हुई थी। अब यहीं पे एक बात और कि बिहार में एम्स भी है। एक कहाँ एम्स है? एक पटना में एम्स है, तो प्रथम एम्स कौन हुआ? पटना। और दूसरा एम्स कौन हुआ? दरभंगा। पहला पटना में खुला और दूसरा दरभंगा में। और बिहार में सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी है, दो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, एक north Bihar Mahatma Gandhi, north Bihar Mahatma Gandhi central university, और एक है दक्षिण बिहार दक्षिण बिहार सेंट्रल यूनिवर्सिटी। तो जो नॉर्थ बिहार है ये मोतिहारी में चलता है, चंपारण का पूर्वी चंपारण का हेडक्वार्टर है ये। और दूसरा चलता है गया में। और एक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है नालंदा यूनिवर्सिटी। नालंदा जो है विश्वविद्यालय था, जो प्राचीन काल है, वो भी विश्वविद्यालय के रूप में फेमस है, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के रूप में फेमस है, दूर दूर से लोग पढ़ने आ रहे हैं इसमें। ये याद रखिए तीन बातें। अब है बिहार का प्रथम दैनिक पत्र कौन है? सर्वहितैषी। कौन है? सर्वहितैषी, जो अठारह सौ बिरासी शुरू हुआ था। प्रथम दैनिक पत्र सर्वहितैषी है जो अठारह सौ बिरासी में शुरू हुआ था, प्रथम हिंदी पत्र। और एक और साथ में है प्रथम अंग्रेजी पत्र कौन है? The search light, the search light. और दी सर्च लाइट शुरू किए थे। और इसके एक बार प्रश्न पूछा गया कि दी सर्च लाइट के प्रथम संपादक कौन थे? तो सैयद हैदर थे। कौन थे? सैयद हैदर। रुकिए, टेक्निकल जो है मिटाउनवा से मिटा देते हैं, जो मिटाउना नहीं गाँव में चलता था पहले, वो उसी मिटाउना से मिटा देते हैं। यानी प्रथम जो अंग्रेजी पत्र है दी सर्च लाइट, इसके प्रथम संपादक थे, जो प्रश्न पूछा गया है वो थे सैयद हैदर।
ठीक है। बिहार के प्रथम साप्ताहिक पत्र जो समाचार पत्र था बिहारी बंधु, पूछा गया प्रश्न है भाई, बिहारी बंधु, हाँ बिहारी बंधु कब? चौहत्तर में स्टार्ट हुआ था। और द अंग्रेजी का द साप्ताहिक की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो द बिहार हेराल्ड गुरु प्रसाद सेन 1875 में स्टार्ट ये हुआ था, इसको शुरू किए थे गुरु प्रसाद सेन। गुरु प्रसाद सेन, पूछा गया प्रश्न है, रट लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, छप गया है। हिंदी में बिहारी बंधु चौहत्तर में, अंग्रेजी में द बिहार हेराल्ड गुरु प्रसाद सेन इसको स्टार्ट किए थे। प्रथम मैथिल फिल्म, मिथिला का तो जानते ही हैं, कन्यादान प्रथम मैथिली फिल्म है। मिथिला एक भाषा के रूप में फेमस है, मिथिला भाषा को भी शामिल कर लिया गया है आठवीं अनुसूची में। 22 भाषा हैं, इसमें मिथिला मैथिल भाषा भी शामिल किया गया है और इसको शामिल किया गया था 2003 में। और वर्तमान जो मूल <clears throat> चलिए, प्रथम हिंदी फिल्म कौन है? कल हमारा है। क्या है? कल हमारा है। ये इसलिए बता रहे हैं कि सपोज पूछ दे तो क्या कीजिएगा, तो इसलिए जानकारी लेना जरूरी है सब भाई। प्रथम हिंदी फिल्म क्या है? कल हमारा है। निर्देशक गिरीश रंजन। कौन है? गिरीश रंजन। प्रथम भोजपुरी फिल्म, भाई भोजपुरी जो स्टार हैं अभी तो स्टार हो गए हैं, उसमें वो दो सांसदों हो गया है, रवि किशन गोरखपुर से, निरहुआ आजमगढ़ से, आए वो कौन है, पवन सिंह, सब है स्टार है भाई, हीरोइनियों सब स्टार हो गई है। चलिए सब गाना कौन कौन गाना गा गा के, ठीक है। तो प्रथम भोजपुरी फिल्म है गंगा मैया तोहे पेड़ा चढ़ावे, पीरी चढ़ावे, गंगा मैया तोरा पीरी चढ़ाए अय्या तब अब बगल वाली जान मारी नहीं, पहला फिल्म भाई गंगा मैया तोरे पीरी चढ़ाए। बिहार का एकमात्र स्वर्ण भंडार क्षेत्र जो है करमटिया गांव, यह मुंगेर में ना होके अब ये जमुई डिस्ट्रिक्ट में पहुंच गया है। ये करमटिया गांव जो है जमुई डिस्ट्रिक्ट में है, जहाँ 44% सोना जो है पूरे इंडिया का भंडार के रूप में फेमस है और तुरंत फेमस हुआ भी हुआ था। बिहार का प्रथम तेल शोधक कारखाना जो है बरौनी रिफाइनरी में, कहाँ? बरौनी रिफाइनरी। और यहीं पे जो बना है अभी शायद कोको कोला का पावर प्लांट, पावर बोल्ट बना है, ऐसे करके बना है, जो भारत का सबसे बड़ा है।
बिहार में सर्वप्रथम नगरपालिका की स्थापना कब हुई थी? आ, आरा डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ नगरपालिका सर्वप्रथम? आरा डिस्ट्रिक्ट में अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। थोड़ा जल ग्रहण कर लें, मुंह सूख गया है, यो भाग रहा है आज, और भागने देंगे नहीं हम, पकड़ के रखेंगे तभी तो भाई तैयारी कंप्लीट होगी। आप लोग भी नहीं भागिएगा, वीडियो देखिएगा भाई, ठीक है। आप बीच बीच में वो काम कर लीजिएगा, लाइक ठोक दीजिएगा, ये वो और शेयर भी कर दीजिएगा कि जो आपके दोस्त बंधु जो है तैयारी करने वाले वो भी देख ले। सबका कल्याण, जग आपका कल्याण जग का कल्याण होना चाहिए, एक ही मकसद है हमारा। और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों को बताइएगा, ठीक है। इतना काम जरूर करना है। चलिए कोई बात नहीं। सर्वप्रथम नगरपालिका की स्थापना जो हुई थी आरा डिस्ट्रिक्ट में अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। अभी नगरपालिका संशोधन बिल आया था दो हज़ार बाईस में, इसके हिसाब से अट्ठा उन्नीस नगर निगम हमारे यहाँ हो गए हैं, उन्नीस नगर निगम हो गए हैं हमारे यहाँ। अभी चुनाव भी हुआ नगर निगम का दिसंबर में, अट्ठाईस दिसंबर को चुनाव, अट्ठाईस और उसके पहले अठारह था, मतलब दिसंबर में हुआ है, डेट कंफर्म नहीं, अट्ठाईस को था सेकेंड फेज का, जिस, जिसका रिजल्ट है तीस को आया है। तो उन्नीस नगर निगम है नगर पालिका संशोधन बिल से। और पहली बार बिल में हुआ है कि मेयर और उप मेयर का जो चुनाव होगा वो जनता डायरेक्ट चुनेगी। पहले ऐसा था कि अध्यक्ष जो था नगर पालिका अध्यक्ष, उस चुनाव जो वार्ड के मेंबर जीत के आते थे उन्हीं के बीच से थे। अब नहीं, मेयर उप मेयर चुनाव जनता डायरेक्ट चुनेगी। इसलिए बिल आया था नगर पालिका संशोधन बिल दो हज़ार बाईस। बिहार के प्रथम विज्ञान केंद्र डॉक्टर श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र, श्री कृष्ण बाबू के नाम से पटना में विज्ञान केंद्र बनाया गया है, वो पटना में है। प्रथम नृत्य भवन भारतीय नृत्य कला केंद्र पटना, ये गांधी मैदान के आसपास है, चाहिए तो दिख मिल जाएगा। राज्य की पहली ऑनलाइन पंचायत, पंचायत पहला पंचायत जो है ऑनलाइन हो गया है, तो भवानीपुर पंचायत योगापट्टी जो पड़ता है, ये ब्लॉक है योगापट्टी पश्चिमी चंपारण का, और इसी में वेस्ट चंपारण का, इसी में भवानीपुर पंचायत है, तो पूर्णतः ऑनलाइन हो गया है। अशोक चक्र प्राप्त करने वाला, पूछा गया प्रश्न, छपा प्रश्न देख लीजिए, अशोक चक्र प्राप्त करने वाला प्रथम बिहार के प्रथम व्यक्ति, यानी बिहार के प्रथम व्यक्ति कौन था जो अशोक चक्र प्राप्त किया था? स्वर्गीय रणधीर वर्मा जी, ये अशोक चक्र प्राप्त किए थे, ठीक है। राज्य का पहला जैविक ग्राम कौन है? जैविक ग्राम तो हमने बताया था केडिया, हमने जो प्रश्न कराया था वन में तो बताया था पहला जैविक ग्राम कौन था? केडिया। वो केडिया है, कोठिया नहीं, केडिया है जो समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है।
बिहार का प्रथम शहीद स्मारक सप्तमूर्ति शहीद स्मारक पटना, सात मूर्ति, सात लोग जो शहीद हुए थे, ठीक है, बयालीस छोड़ आंदोलन में, उन्हीं की सप्तमूर्ति प्रथम शहीद स्मारक है। और मुंगेर के तारामंडल में कुछ शहीद हुए थे, उनके नाम से चौदह फरवरी को शहीद दिवस मनाने की घोषणा की है बिहार सरकार ने। इसे संविधान की अष्टम अनुसूची में शामिल होने वाले बिहार की पहली क्षेत्रीय भाषा मैथिली भाषा, हमने बताया ना कि आठवीं अनुसूची में बाईस भाषा है जो मैथिल शामिल हुआ है। हिंदी तो था ही, भोजपुरी नहीं जा रहा है, मैथिल हुआ बाईस भाषा में, जो तीन में शामिल हुआ, चार से लागू हो गया, ठीक है। और ये बिल था नाइन्टी टू संविधान संशोधन बिल था। बिहार में स्थापित होने वाला पहला बैंक इलाहाबाद बैंक, कौन? बिहार में स्थापित होने वाला पहला बैंक इलाहाबाद बैंक। और बिहार में प्रथम, बिहार में पहला ऐसा जगह है मुजफ्फरपुर जहां भिखारियों ने बैंक बनाया अपना। ये करंट का टॉपिक जान लीजिए, भिखारी द्वारा बनाया गया पहला बैंक कहाँ है? मुजफ्फरपुर। बिहार में आई सबसे भीषण बाढ़ है पचहत्तर की जो बाढ़ आई थी सबसे भीषण बाढ़ थी। बिहार की प्रथम सिंचाई परियोजना जो है सोन विद्युत परियोजना, सोन बहुउद्देशीय परियोजना। जब परियोजना पढ़ाएंगे तो डिटेल पढ़ाएंगे। सोन नदी से सोन नहर बनाया गया है, पूर्वी सोन, पश्चिमी सोन, इसी सोन बहुउद्देशीय परियोजना भी है और इस पर कुछ जलविद्युत परियोजना भी है, सब बताया जाएगा एक एक करके। बिहार की प्रथम चीनी, छपा प्रश्न है, पूछा गया प्रश्न है, बिहार की प्रथम चीनी मिल स्थापित मढ़ौरा जगह है, नॉट भडौरा नहीं, मढ़ौरा, मढ़ौरा जाने दी, क्षमा कर दीजिए, गलती हो जाता है, ठीक है। वो का, वो लोग क्या जानता है बिहार में क्या है भडौरा मढ़ौरा, ठीक है भाई। वो लोग दिल्ली वाले लोग हैं, कुछ यूपी वाले लोग हैं, साथ में जो है साथी लोग हमारे, तो लोग थोड़ा कम नॉलेज वाले हैं बिहार के, कोई बात माफ़ कर दीजिएगा। मढ़ौरा प्रथम चीनी मिल जो है मढ़ौरा में उन्नीस सौ चार में स्थापित हुआ था, उन्नीस सौ चार में स्थापित हुआ था। बिहार का प्रथम दूरदर्शन प्रसारण केंद्र स्थापित कहाँ हुआ था? मुजफ्फरपुर में। दूरदर्शन प्रसारण केंद्र जो स्थापित हुआ था मुजफ्फरपुर में प्रथम उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में, ठीक है, उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में प्रथम दूरदर्शन केंद्र। और कोई बात नहीं, ये हेडिंग है कि बिहार के व्यक्ति जो भारत में नाम कमा गए हैं, प्रथम स्थान पर रहे हैं, ये हेडिंग है। देखिए, ब्रिटिश काल में प्रथम भारतीय राज्यपाल बिहार में जो बिहारी थे, एसपी सिन्हा, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, अस्थायी अध्यक्ष, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, जो बिहार ब्रिटिश काल में प्रथम भारतीय बिहार के थे, प्रथम भारतीय राज्यपाल बने थे। देश का सर्वाधिक पायराइट कहाँ मिलता है? बिहार में मिलता है, रोहतास डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। रोहतास डिस्ट्रिक्ट पैराट्स के लिए फेमस है। अब तो सोना भी जान लीजिए, जमुई डिस्ट्रिक्ट सबसे अधिक सोना पाया जाता है जमुई डिस्ट्रिक्ट में, भंडार के रूप में बहुत फेमस है। चवालीस परसेंट जो है भारत का यहीं पे है सोना। भारत के प्रथम महान सम्राट अशोका द ग्रेट, इस पे बहुत सी मूवी बनी है, देख सकते हैं। अशोक कितना महान था, बौद्ध धर्म को भी अपनाया, हिंदू और हिंदू धर्म को छोड़ा भी नहीं, धर्म नीति भी अपनाया, लोगों के कल्याण के लिए कितना काम किया। प्रथम शिलालेख आने वाला अशोक ही हुआ। उनके शिलालेख के माध्यम से ही पता चलता है उस काल की जानकारियाँ, सब पढ़ाया जाएगा आपको। मौर्य वंश के थे सम्राट अशोक, मूवी आई थी, देख लीजिएगा, देखो कुछ और नॉलेज हो जाएगा। और टाइम नहीं है, मूवी मत देखिएगा, एकदम पढ़ाई पे फोकस कीजिए। अभी सोच लीजिए कि सोशल मीडिया से दूर रहना है, Facebook और आपकी जितना दोस्तों सब है जो अलबल बोलता रहता है उससे दूर रहना है, जो डिप्रेशन का शिकार है उससे दूर रहना है, बस अपने आप को मोटिवेट करके रखना है ताकि गोली चले सीधे फायर बीपीएससी पे, लाइट टाइम गलियां अंदर घुस जाए ओकरा। बिहार भारत के प्रथम गणितज्ञ जो थे आर्यभट्ट थे। मैंने बताया ना कि सबसे बड़े विद्वान आर्यभट्ट थे, शून्य के आविष्कारक भी थे। इनकी धरती वो, वो पटना के आसपास इनका जन्म स्थल है। भारत के रुपए की प्रथम सिक्का जारी किया कौन था जो सिक्का जारी किया था रुपए के रूप में? वो शेरशाह सूरी द्वारा था ना सिक्का जारी करने वाला। पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में शेरशाह सूरी ने भारत के रुपए जो थे सिक्का जारी किया शेरशाह सूरी द्वारा। महात्मा गांधी का भारत में प्रथम सत्याग्रह चंपारण बताए थे भी सत्रह में। और महात्मा गांधी सेतु पुल है जो भारत का सबसे बड़ा पुल था पहले, अब भूपेन हजारिका हो गया है, मगर पहला स्टील ब्रिज जो बना है महात्मा गांधी सेतु पुल, गंगा नदी पे हाजीपुर और नहीं वैशाली डिस्ट्रिक्ट और पटना डिस्ट्रिक्ट को जोड़ने वाला गंगा नदी पे ये पुल बना है, इसका नाम महात्मा गांधी सेतु पुल है, जो पहले पहले बहुत बड़ा था, प्रथम था भारत में। अब भूपेन हजारिका हो गया है, मगर स्टील ब्रिज के रूप में फेमस हो गया, प्रथम, ये भी प्रथम है। प्रथम रबर डैम बना है भारत में, कहाँ? गया में, फल्गु नदी पे गया में रबर डैम, ये प्रथम है। अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन है? करंट का ही सब है, आई सब पास्ट का है। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम अध्यक्ष जो है स्वामी सहजानंद सरस्वती, लखनऊ। सहजानंद सरस्वती कहाँ से? लखनऊ। अखिल भारतीय किसान सभा हुआ था छत्तीस में लखनऊ में, इसके अध्यक्ष बने थे, वो बिहार के थे, ठीक है। और इन्होंने हुंकार नाम से एक पत्रिका भी निकाला था, हुंकार, हुंकार बने थे भाई, किसानों के योगदान के लिए बहुत काम किए थे भाई, खुद जमींदार थे मगर भाई किसान के लिए काम बहुत अधिक कर गए। देश की पहली शक्ति परियोजना का शुभारंभ पालीगंज बिहार, कहाँ? पालीगंज बिहार। देश की पहली शक्ति परियोजना शुभारंभ पालीगंज बिहार।
एक और साथ में जान लीजिए, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष महिला मीरा कुमारी बिहार से। मीरा कुमारी जो थी प्रथम लोकसभा अध्यक्ष वो बिहार से, ये महिला होकर फेमस हुई। क्या इतनी बड़ी जानकारी मैंने आपको दे दी, इससे एक से दो प्रश्न छपने ही छपने हैं। बीपीएससी तो पूछता ही पूछता है एक प्रश्न भाई, और अदर भी एग्जाम बिहार में जो होते हैं उससे भी, इनसे भी एक प्रश्न आते हैं। तो देखिए तैयारी के धार कैसे करना है आपको। साथ में संस्था द्वारा टेस्ट सीरीज प्रोग्राम चलाया जा रहा है अड़सठवीं बीपीएससी का, जो सत्ताईस दिसंबर से चल रहा है, नौ फरवरी को समाप्त होगा। इसमें तेरह टेस्ट लिया जाएगा और नए वर्ष के उपलक्ष्य में एक भारी छूट दी गई है। आजकल देखिएगा जहां भी यूट्यूब, Facebook, जितने कोचिंग संस्था वाले छूट छूट छूट, फिफ्टी परसेंट छूट, तो हम भी कहें कि हम पीछे क्यों रहे हैं, आप हमसे ले लीजिए। मगर ये भी है, छूट दें, छूट दिए हैं, चार सौ निन्यानवे में मैं कोर्स दे रहा हूं आपको टेस्ट सीरीज, और दूसरे संस्था से उसका कंपेरिजन कर सकते हैं आप। प्लस तीन स्टेज जो फुल होगा उसका फुल मैं एक्सप्लेन कराऊंगा, दम फेस टू फेस भी मीटिंग होगी और एक्सप्लेन भी कराऊंगा। ऐसा कोई नहीं दे रहा है, सिर्फ टेस्ट देते हैं, व्याख्या देते हैं, निकल जाते हैं। ठीक है, ये बैच चल रहा है अड़सठ बीपीएससी का, करंट जो प्रशांत जी पढ़ा रहे हैं, डेली करंट उनका आ रहा है। एक भूगोल श्रृंखला चल रहा है जिसमें भूगोल की चार पांच क्लास हो चुकी है। एक इतिहास के प्रश्नों का बौछार श्रृंखला चल रहा है, वो भी चल रहा है, दो टॉपिक हो चुका है और आगे चलता रहेगा। और मेरा मकसद है कि एकदम एक से दो फरवरी तक आप लोगों को कंप्लीट इधर का मैटर, स्टैटिक मैटर जो है कंप्लीट कर दिया जाए, ताकि वो एक से पाँच फरवरी के बीच में पूरा चलेगा मैराथन की क्लास से, दो दो घंटा तीन तीन घंटा की, इसमें करंट मैराथन में प्रश्नों का दबा के बौछार चलेगा, इकोनॉमिक सर्वे, इकोनॉमी बजट, सब पे जहाँ से प्रश्न बनते हैं लगातार चलेगा। ठीक है, जय हिंद, जय भारत साथियों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। हाँ, और जो भी सोशल मीडिया ग्रुप है मेरे, उनसे जुड़ जाइए, Telegram है, Facebook है, Instagram है, ठीक है। Good night, bye bye.